मानवी एक छोटे से शहर की लड़की थी। उसका जीवन बहुत ही गरीबी में बीता। उसके परिवार में उसके माता पिता और एक भाई था। उसके पिताजी अक्सर बीमार रहते थे और माँ अनपढ़ होने की वजह से कहीं काम पर नहीं जाती थी। मानवी पढ़ाई में बहुत होशियार थी और उसका भाई भी। मैथमेटिक्स के सवाल वो चुटकियों में हल कर देती थी। जैसे ही उसने अपनी बारहवीं खत्म की, उसके पिताजी की तबीयत और भी ज़्यादा खराब रहने लगी। इसलिए मानवी कहीं ना कहीं जॉब की तलाश में लगी रहती। एक दिन वो अपने दोस्त के पास जाती है। बहुत दिनों बाद आई हो मानवी, तू तो मुझे बिल्कुल ही भूल गई। ऐसा नहीं है यार, मैं किसी को नहीं भूली हूँ, बस घर के हालात बहुत बिगड़े हुए हैं। कहीं ना कहीं नौकरी की तलाश में लगी हुई हूँ। मुझे कोई ऐसी नौकरी चाहिए जो सुबह और शाम पार्ट टाइम ही हो, पर मिल जाए। बाबा की तबीयत बहुत खराब रहती है, इसलिए उनकी देखभाल भी करनी है। यार ऐसी जॉब कहाँ होती है? सभी नाइन टू फाइव की ही जॉब होती है। अब तुम क्या कोई काम वाली हो जो सुबह शाम किसी के घर में काम करके आ जाओ? कोमल ने तो मजाक में ही कहा था, किंतु मानवी को ये बात जंच जाती है। वो घर जाते समय एक अखबार खरीद लेती है और उसमें नौकरी के जितने भी इश्तेहार आए हुए थे वो उन पर गोला लगा लेती है। अगले दिन वो तैयार होकर एक घर पर इंटरव्यू के लिए जाती है। हम्म, मानवी नाम है तुम्हारा। अच्छा, और बारहवीं पास हो। चलो ये तो अच्छी बात है कि तुम पढ़ी लिखी भी हो। देखो, मेरे घर में सुबह सभी जाने वाले होते हैं, इसलिए तुम्हें सुबह जल्दी आना होगा और सारा काम नौ बजे तक खत्म करना होगा। और दोपहर को अगर तुम आ सकती हो तो मेरे बच्चे दोपहर को स्कूल से आएंगे। जब तक मैं ऑफिस से ना आ जाऊं तब तक तुम्हें उनका ख्याल रखना होगा और शाम का खाना और काम भी करना होगा। ठीक है, मैं ये कर लूँगी, लेकिन आप मुझे बताएंगी कि सैलरी कितनी होगी? दस हज़ार रुपये महीना दूंगी और ईमानदारी सबसे ऊपर रखना। कोई भी चीज़ घर की इधर उधर नहीं होनी चाहिए। वैसे तो थोड़ी ही दिनों की बात है, मेरे पास जो नौकरानी थी वो दो तीन महीने के लिए छुट्टी पर गई है। उसके आने पर हो सकता है मैं तुम्हें जॉब पर रखूं या ना रखूं। अगर तुम्हारा काम अच्छा हुआ तो मैं तुम्हें परमानेंट भी रख सकती हूँ। मानवी गहरी सांस लेती है और इस जॉब के लिए हाँ कह देती है। घर आकर वो अपनी माँ को बताती है कि उसे एक जगह नौकरी मिल गई है, पर वो ये नहीं बताती है कि किसी के घर में काम करने के लिए जाएगी।
अरे दीदी, आप जॉब पर चली जाओगी तो मुझे कौन पढ़ाएगा?
अरे रात को तो मैं घर पर ही हूँ ना, मैं पढ़ा दूंगी, तू टेंशन मत ले। और माँ, बाबा को हम लोग इलाज के लिए हॉस्पिटल लेकर जाएंगे, बस थोड़े दिन की बात है, फिर सब ठीक हो जाएगा। अगले दिन सुबह मानवी तैयार होकर काम पर निकल जाती है। सुबह सुबह वो जाकर सबके लिए नाश्ता बनाती है और फिर सबके टिफिन पैक करके देती है। उसके बाद वो जल्दी जल्दी सारे घर का काम खत्म करती है।
नौ बजे तक सारा काम खत्म हो जाता है। मालकिन खुश हो जाती है कि ये बहुत अच्छे से काम कर रही है। फिर वो मानवी को चाबी दे देती है और दोपहर को आने का बोल देती है। मानवी दोपहर को ढाई बजे बच्चों को लेते हुए सीधा घर आती है और उन्हें खाना पीना खिलाकर वो शाम का काम खत्म करती है और सबके लिए खाना बनाती है। मालकिन और उसके हस्बैंड जब आते हैं तो वो मानवी का काम देखकर खुश हो जाते हैं और उसके हाथ का खाना भी उन्हें बहुत टेस्टी लगता है। और जब मानवी जाने लगती है, काम तो तुमने बहुत अच्छा किया है, अगर इसी तरह काम करती रही तो हो सकता है मैं दूसरी नौकरानी को यहाँ ना रखूं। मानवी मुस्कुराकर चली जाती है। एक दो दिन बाद संडे होता है। मानवी जब वहां पहुंचती है तो उसकी मालकिन किसी हिसाब किताब में कोई गड़बड़ी को लेकर अपने हस्बैंड से बात कर रही थी। मैं बार बार कई बार चेक कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि गलती कहाँ हुई है। कंपनी वालों को जवाब देना भारी पड़ रहा है।
ध्यान से देखो देखो कंपनी वाले ये काम किसी रिस्पॉन्सिबल आदमी को ही सौंपते हैं। तुम इतने सालों से उनके साथ काम कर रही हो, जरा सी चूक से तुम्हारी इमेज खराब हो सकती है, इसीलिए ध्यान से देखो।
तभी मानवी चाय बनाकर ले आती है और वो अपनी मालकिन को परेशान होता हुआ देखकर बोलती है, मैम मैं सुबह से देख रही हूँ आप काफ़ी परेशान हैं। हाँ मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे ऑफिस के कुछ खर्चों का हिसाब सही से नहीं बैठ रहा। मैम अगर आप कहें तो क्या मैं एक बारी देख सकती हूँ? वो दोनों हस्बैंड वाइफ हैरान होकर मानवी की तरफ देखते हैं कि हम लोग इतने पढ़े लिखे होकर हिसाब नहीं कर पा रहे, भला वो बारहवीं पास कैसे कर पाएगी। <laughs> बहुत बड़ा हिसाब है, मैं नहीं कर पा रही, तुम कैसे कर पाओगी? पर एक बार ट्राई करने में क्या जाता है। उसकी मालकिन अपना सारा हिसाब मानवी को दे देती है। मानवी बड़े ध्यान से सारी चीजों को देखती है और आखिर में वो अपनी मालकिन को बताती है कि यहाँ पर गड़बड़ हो रही है। और जब उसकी मालकिन उस चीज को देखती है तो हैरान हो जाती है कि वो उसकी नजरों से कैसे निकल गई। ब्रिलियंट, कैसे किया तुमने ये सब? मानवी इतनी इंटेलिजेंट होकर तुम यहाँ झाड़ू पोछा कर रही हो। मानवी फिर उसे बताती है कि उसका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा है, घर के हालात ऐसे हैं इसलिए आगे पढ़ाई नहीं कर पाई और आपके यहाँ जॉब कर रही हूँ। मालकिन और उसका हस्बैंड दोनों इम्प्रेस हो जाते हैं। फिर वो अपने बच्चों के पढ़ाने की जिम्मेदारी भी मानवी को दे देते हैं और उसकी सैलरी भी बढ़ा देते हैं। दो महीने बाद पुरानी नौकरानी वापस आती है तो मालकिन उसे भी रख लेती है और मानवी को बच्चों की पढ़ाई और खाना बनाने के लिए रख लेती है। पहली नौकरानी का नाम मंजू था। वो मानवी से खार खाने लगी। मैं भी काम वाली हूँ और ये भी काम वाली है, पर मालकिन इसको कितना भाव देती है। हम्म, इसकी तो जल्द से जल्द छुट्टी करानी पड़ेगी।
अगले दिन मालकिन के भाई का बेटा अमित अपनी बुआ से मिलने के लिए आता है। वो कुछ पेपर से लेकर आया था।
बुआ जी, मैंने आपको बताया था ना कि ये वाली प्रॉब्लम हो रही है, समझ नहीं आ रहा, सारा हिसाब गड़बड़ है, जिस वजह से पिताजी मुझे डांट रहे हैं। फिर मुझे आपका ख्याल आया कि आपसे इंटेलिजेंट तो और कोई है ही नहीं हिसाब में।
नहीं भाई, अब इस घर में मेरे से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट और है, जिसने मेरे हिसाब को सही किया था। अमित हैरान होकर अपनी बुआ की तरफ़ देखता है।
आपसे इंटेलिजेंट हो ही नहीं सकता।
तभी मालकिन मानवी को बुलाती है और उसे अमन के लाए हुए कागज़ पकड़ाती है। मानवी, मेरे भैया की कपड़ों की दुकान है और ये उनका हिसाब है, जो कि अमित संभालता है और इससे कुछ गड़बड़ हो गई है। अगर तुम गलती ढूंढ कर निकाल दो तो मैं सच कहती हूँ, आगे की पढ़ाई की तुम्हारी सारी ज़िम्मेदारी मैं खुद ले लूँगी। मानवी पेपर ले लेती है और उसके बाद वहीं बैठकर उसे ध्यान से देखती है और सारा हिसाब दूसरे पेपर पर उतार कर अमित के हाथ में पेपर पकड़ा देती है। अमित हैरान हो जाता है, जो हिसाब उसके पिताजी ने बताया था, वही हिसाब मानवी ने कागज़ पर उतार दिया था। क्या कहा था मैंने तुमसे कि ये बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की है और मेरे से भी ज़्यादा।
मान गया बुआ, सच में जो हिसाब मैं दो दिन से नहीं लगा पा रहा था, इसने चुटकी में लगा दिया।
चलो भाई मानवी, तुमने हिसाब निकाल दिया है, अब मैं भी अपना वादा निभाऊँगी। तुम्हें आगे की पढ़ाई करनी होगी। तुम इतनी इंटेलिजेंट हो, कहाँ काम वाली बनकर घूम रही हो? आज से तुम बच्चों को पढ़ाओगी और अपनी पढ़ाई भी करोगी। मैं पत्राचार में तुम्हें एडमिशन दिलवा देती हूँ। Thank you so much ma'am, मैं भी यही चाहती थी कि मैं अपनी पढ़ाई पूरी कर लूँ। अब मानवी अपनी पढ़ाई भी शुरू कर देती है, अपने भाई को भी पढ़ाती और वहाँ मालकिन के घर में बच्चों को भी। देखते ही देखते तीन साल निकल जाते हैं और मानवी अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लेती है। बहुत बहुत मुबारक हो मानवी, तुमने अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लिया। सुनो, मेरे भाई को एक अकाउंटेंट की ज़रूरत है और मैंने उन्हें बोल दिया है कि तुमसे अच्छा हिसाब कोई और नहीं कर सकता, इसलिए तुम्हारी वहाँ पर जॉब लगवा रही हूँ। दिल लगाकर काम करना। आप बहुत अच्छी हो, आपकी वजह से ही मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ पाई हूँ। बस दिल लगाकर काम करना। मेरे भैया थोड़े गुस्से वाले आदमी हैं, अगर कोई बात कह दे तो दिल पर मत लगाना। मानवी की इतनी जल्दी जल्दी तरक्की होती है, वो देखकर मंजू को जलन हो जाती है और वो उसी दिन सोचती है कि मुझे कुछ ना कुछ करके इसको मालकिन की नज़रों से गिराना है। शाम को मालकिन को कहीं जाना था, इसलिए मंजू जल्दी से उसका हार उठाकर मानवी के बैग में डाल देती है। हार ना मिलने की वजह से मालकिन बहुत परेशान होती है और फिर समझ नहीं आ रहा, अभी यहीं टेबल पर रखा था।
ध्यान से देखो, यहीं कहीं गिर गया होगा।
तभी मंजू पानी का गिलास लेकर अंदर आती है और मालकिन मंजू से पूछती है तो मंजू कहती है कि उसने थोड़ी देर पहले मानवी को यहाँ देखा था। मालकिन को यकीन तो नहीं होता, लेकिन वो मानवी को बुला लेती है और जब उसके बैग की तलाशी लेती है तो हार उसी में मिलता है। नहीं नहीं मैम, मैंने चोरी नहीं की। आप मुझे जानती हो, मैं इतने सालों से यहाँ काम कर रही हूँ। मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। सच सच बताओ मानवी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कल से तुम दूसरी जगह पर जॉब करने के लिए जाने वाली थी तो तुमने यहाँ एक मोटा हाथ मारने की सोची? और मानवी थी कि लगातार रोई जा रही थी। तभी मालकिन का हस्बैंड उससे बोलता है कि नहीं, मुझे मानवी के ऊपर बिल्कुल शक नहीं है, वो ऐसा काम कर ही नहीं सकती, ज़रूर कोई और बात है। मानवी रोते रोते घर चली जाती है। अगले दिन वो काम पर नहीं आती। मालकिन घर पर ही होती है कि तभी उसे बालकनी से खुसुर फुसुर की आवाज़ सुनाई देती है। वो ध्यान से पर्दे के पीछे जाकर सुनती है तो मंजू किसी को फोन पर बता रही थी। <laughs> पता है कैसे मुंह लटका कर गई है यहाँ से, मैडम की कोई चीज चोरी भी नहीं हुई और देखो मैंने कैसे उसे भी यहाँ से निकलवा दिया। सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। ये सुनकर मालकिन को बहुत बुरा लगता है और वो मंजू को रंगे हाथों पकड़ लेती है। फिर मंजू बताती है कि वो मानवी से जलने लगी थी, इसलिए उसे झूठी चोरी के इल्जाम में डलवा दिया।
देखा, मैंने कहा था ना कि मानवी ऐसा काम नहीं कर सकती, खामखा उसके आगे शर्मिंदा हो गए।
अगले दिन मालकिन मानवी के घर जाकर उससे सॉरी बोलती है और मानवी के माता पिता से बोलती है कि अब मानवी मेरे भाई के यहाँ पर जॉब नहीं करेगी, बल्कि वो उनके घर की बहू बनकर जाएगी, क्योंकि मेरे भतीजे ने मानवी के बारे में अपने घर पर बता दिया है। वो लोग मानवी को अपने घर की बहू बनाना चाहते हैं। ये सुनकर मानवी के घर वाले खुश हो जाते हैं। कुछ दिन बाद मालकिन अपने भाई की फैमिली के साथ मानवी के घर आती है और रीति रिवाज के साथ अमित की सगाई मानवी से कर देती है और कुछ दिन बाद ही मानवी की शादी अमित से हो जाती है। इस तरह मेहनत और लगन से मानवी आगे बढ़ते हुए एक अच्छी जिंदगी जीती है और अपने परिवार का भी बहुत साथ देती है।